जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि साल 2024 में वट सावित्री का व्रत कब किया जाएगा। क्या वट वृक्ष के पास में सिंधोरा लेकर जाना जरूरी होता है? अगर किसी का पति दूर रहता है, आर्मी में रहता है, एयरफोर्स में है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पति दूर रहते हैं, कोई विदेश में भी रहता है, तो हम पति पूजन कैसे करें? तो इसी प्रकार के बहुत सारे महत्वपूर्ण बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, आप लोगों को वट सावित्री व्रत से संबंधित संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो सबसे पहले बता दूं कि साल 2024 में वट सावित्री का जो व्रत है वो 6 जून को रखा जाएगा। दिन है गुरुवार। तो बहुत सारे लोग हैं जो फल फलहार करके ये व्रत रखते हैं, तो वो लोग अपना देख लेंगे, क्योंकि इस पे मैं बहुत सारे वीडियो बनाई हूँ। आप लोग मेरे चैनल पे चेकआउट कीजिएगा कि फलहारी करके हमें व्रत कैसे रखना है। और जो लोग अपना मीठा भोजन करके रखते हैं तो वो लोग भी अपना देख लेंगे। और कई लोग हैं जो निर्जला व्रत रखते हैं, तो ये व्रत हर प्रकार से रखा जाता है। तो जैसे आपके घर का रीति रिवाज है वैसे देख लीजिएगा, जैसे आपकी शरीर साथ दे रहा है, क्योंकि सबसे पहले हमें अपने शरीर का ध्यान रखना है। तो जैसे आपका शरीर साथ दे रहा है उसी हिसाब से हमें व्रत रखना है। ऐसा नहीं है कि हम निर्जला व्रत रख लिए और अगले दिन तबीयत खराब हो गया, तो ऐसा नहीं करना है। ये सुहाग का व्रत है, तो हमें ऐसा करना है कि अच्छे से हमारा व्रत भी हो जाए और हम बीमार भी ना पड़े। तो जैसे आपके घर में व्रत रखा जाता है आप लोग उसी प्रकार से रखिएगा। अगर फलाहारी पे रखा जाता है तो आप लोग फलाहारी करके रखिए, नहीं तो मीठा भोजन करके रखिए, नहीं तो अगर आप निर्जला रखती है तो आप अपने शरीर के क्षमता के अनुसार ही रखिएगा। अब चलिए जान लेते हैं कि जिनका पति दूर रहते हैं वो लोग पति पूजन कैसे करेंगे। तो देखिए, बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोगों की पति दूर रहते हैं, बहुत सारे लोग की पति आर्मी, एयरफोर्स या विदेश में भी बहुत सारे लोग पति लोग रहते हैं। तो वो लोग क्या करेंगे, तो सबसे पहले वो लोग वट वृक्ष की पूजा कर लेंगे, फेरी लगा लेंगे। उसके बाद आप अपने घर पे आके वीडियो कॉलिंग करके आप अपने पति से आशीर्वाद ले लीजिएगा। इसके बाद ही आप अपने मुख में कुछ भी डालिएगा और जो भी प्रसाद वहाँ से लाई है, चाहे वो मिश्री हो, क्योंकि वो मिठाई तो रहेगा नहीं, पुआ रहेगा नहीं, गुलगुला रहेगा नहीं, इसलिए जिसका पति दूर रहता है वो लोग अपना ड्राई फ्रूट, मिश्री, ये सब आप चाहे तो फ्रिज में भी रख सकती है या शीशा के बॉटल में भी आप लोग रख के रख सकते हैं। तो वो प्रसाद कब कितने समय तक रह जाएगा, तो जब आपके पति आएंगे तो आप प्रसाद दे दीजिएगा, हाथ में कलावा बांध दीजिएगा, चंदन लगा दीजिएगा और जो प्रसाद आप रखी है ड्राई फ्रूट, मिश्री, वो निकाल करके जब भी आते हैं तो आप दे दीजिएगा खाने के लिए। और जो पंखा आप वट वृक्ष के पास में दो पंखा लेके जाते हैं तो उसमें से एक जो वट वृक्ष को झेलते हैं उसको दान कर देते हैं, लेकिन एक जो पंखा लाते हैं उसको छुपा करके रख दीजिएगा।
जिसके पति पास में है तो वो तो तुरंत ही पति पूजन कर लेते हैं, इसके बाद कोई भी यूज करता है। लेकिन मान लीजिए जिसका पति दूर रहते हैं तो अपना पंखा छुपा करके रखेंगे ताकि उससे कोई दूसरा ना झेल ले। तो पंखा छुपा करके रखिएगा, पति का आरती कर लीजिएगा, पंखा झेल करके जब भी आते हैं तब भी आप लोग प्रणाम करके आशीर्वाद ले लीजिएगा। और जिनके पति पास में रहते हैं तो वो लोग अपना वट वृक्ष की पूजा कर लेंगे, फेरी लगा लेंगे, घर आ करके आप अपने पति का पूजन कर लीजिएगा, चंदन लगाइएगा, कलावा बांधिएगा, आरती कर लीजिएगा, जो भी फल फ्रूट मिठाई पुआ गुलगुला जो आप वृक्ष के पास से लाई है उसे प्रसाद को आप पति को खाने के लिए दे दीजिएगा और पंखा झेल लीजिएगा, प्रणाम कर लीजिएगा। इसके बाद ही आप मुख में कुछ भी डालिएगा। वट वृक्ष की पूजा करने के बाद पति पूजन कर लीजिएगा, पास में है तो इसके बाद ही हमें मुख में कुछ भी डालना है। और एक बात और बता दूं कि बहुत लोगों के यहाँ पे कलश रखा जाता है, तो ये हम लोग तो नहीं रखते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हमारे घर नहीं रखा जाता है तो बाकी किसी के घर नहीं रखा जाता। मतलब जिसके यहाँ का जो रिवाज है वो तो मैं नहीं बदल सकती, इसलिए आप अपने घर का रीति रिवाज देख करके आप अपना पूजा कीजिएगा। तो जो लोग मिट्टी का कलश लेकर के वट वृक्ष के पास में जाते हैं तो वो लोग तो अपना पूजा कर लेते हैं, वहीं पे छोड़ के आ जाते हैं। लेकिन मान लीजिए कोई अगर धातु का अपना कलश बना के रखा है, मिट्टी का कलश नहीं मिला तो धातु के अगर कलश बना के रखा है तो वो लोग तुरंत कैसे लेकर के आएंगे, तो वो अपना पूजा कर लेंगे और थोड़ी देर बाद जो भी उसमें जल, फूल, सुपारी, पैसा, ये सब जो भी रहता है वो सब पेड़ के पास ही छोड़ देंगे और अपना सिर्फ लोटिया लेकर के और आ जाएंगे, ठीक है। और एक बात का ध्यान रखेंगे कि वट वृक्ष के पूजा के दिन, वट सावित्री के पूजा के दिन बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है। तो फेरी लगाते समय आप लोग एक बात का ध्यान रखिएगा कि फेरी लगाते समय किसी के पैर में ठोकर ना लगे। भले आप पाँच, सात, ग्यारह ही बार फेरी लगाइएगा, लेकिन संभल के लगाइएगा ताकि किसी के पैर में हमें ठोकर ना लगे। और जो लोग 108 बार लगाना चाहते हैं तो वो लोग पेड़ से थोड़ा दूरी से घूम करके अपना फेरी लगाएंगे, ताकि पास से अगर लगाएंगे तो ठोकर लगने का डर रहता है। ज़्यादा फेरी लगाते हैं तो, अगर कम फेरी लगाएंगे तो अपना आराम आराम से फेरी लगा लीजिएगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि फेरी लगाते समय हमें किसी के पैर में ठोकर नहीं लगना चाहिए। अब चलिए जान लेते हैं कि वट वृक्ष के पास में सिंधोरा लेकर के जाना ज़रूरी होता है। तो देखिए बिल्कुल ज़रूरी होता है, क्योंकि ये सुहाग का व्रत है। और सोमवती अमावस्या में है कि बहुत से जगहों पर ना पीपल वृक्ष के पास में सिंधोरा नहीं जाता है।
इसमें ज़रूर लेकर के जाइएगा सिंधोरा। अगर आपके पास में सिंधोरा है तो ज़रूर लेकर के जाइएगा। और बहुत सारे लोग बोलेंगे कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है, मैं कैसे लेकर के जाऊँगी, चाहे कुछ भी। तो देखिए, आप लोग एक थैला में करके आप सिंधोरा रख लीजिएगा और पेड़ के पास में ज़्यादा फैला करके हमें सामान नहीं रखना है, अपना एक जगह पे सामान रखना है। और सिंधोरा से सिंदूर आप लोग क्या कीजिएगा कि सावित्री माता को लगा दीजिएगा। इसके बाद वही उंगली आप अपने मांग में छुआ लीजिएगा, ठीक है। तो इस दिन सोलह श्रृंगार करके पेड़ के पास में हमें जाना है। पैर में महावर लगा लीजिएगा, पायल, बिछुआ, टीका, मंगलसूत्र, ये सब हमें गहना पहनना है। और शादी का चुंदरी है तो वो ओढ़ लीजिएगा। सोलह श्रृंगार करके ही वट वृक्ष के पास में जाइएगा, पूजा कीजिएगा, फेरी लगाइएगा और हमें ओम वट वृक्षाय नमः मंत्र बोलते हुए हमें पूजा करनी है वट वृक्ष की। तो सारी बातें क्लियर हो गई कि हमें सिंधोरा वट वृक्ष के पास में ज़रूर लेकर के जाना चाहिए, सुहाग का व्रत है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को सभी जानकारी प्राप्त हो गई होगी। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था। कैसा लगा ये वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नया नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि हर किसी को वट वृक्ष पूजा से संबंधित संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।